नमस्कार दोस्तों, मैं साजन कुमार और आप देख रहे हैं YouTube channel samajayakya। चलिए शुरू करते हैं आज की Video का टॉपिक बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए। आज मैं आपको बताने वाला हूं Ordnance Factory की जो पोस्ट निकली थी छः छः जून को मैंने एक Video अपलोड की थी Ordnance Factory के लिए। ये है वो Video, latest government job 10th pass 3800 post, 3880 पोस्टें थी। तो इसमें आपको पूरी डिटेल जो है इस Video में मिल जाएगी। ये Video की डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा अगर आप इन पोस्टों के लिए जो जानकारी है वो लेना चाहते हैं, क्योंकि अभी मैं सिर्फ आपको अप्लाई करने के लिए बताने वाला हूं कि किस तरह ने आप, आपसे आप इस website पे जाके इस पोस्टों के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। ज़्यादातर क्वालिफिकेशन 10th पास है labour पोस्ट के लिए, और बाकी Semi Skills Post जो है उसके लिए इन्होंने जो क्वालिफिकेशन रखी थी वो रखी थी इन्होंने NCVT का कोर्स था, NACT का कोर्स था। तो चलिए मैं आपको वैसे भी बता देता हूँ, अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं और ऑनलाइन अप्लाई का लिंक भी आपको चाहिए होगा, या तो आप Video के डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों चीज़ें मिल जाएंगी, पीडीएफ का लिंक भी और इस Video का लिंक भी, उसे देखकर, इस Video को देखकर आप डिटेल जान सकते हैं और पीडीएफ डाउनलोड करके खुद भी डिटेल जो है आप पता जो है वो कर सकते हैं। चलिए मैं आपको website पे भी ले चलता हूं जहां पे मैंने इस पोस्ट को अपडेट कर दिया है, आप वहां से भी जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आपको सिर्फ गूगल पे जाकर सर्च करना है। इस पोस्ट को मैंने डाला था आज से तकरीबन 6 जून को, ठीक है। तो अभी मैंने अपडेट कर दिया है website पे, तो आपको website सर्च करनी है samajayakya। samajayakya आप जब सर्च करेंगे तो ये देखिए पहली website ओपन हो गई है, samajayakya, W W dot samajayakya dot in. ये Video की डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, तो सीधा ही आप यहाँ पे चले जाइएगा। इस पे जाने के बाद ये देखिए आपके सामने एक पेज ओपन होगा। चलिए ये तो ये सबसे पहले Ordnance Factory का है, ठीक है, तो यही पोस्ट है। इसके बाद अगर मैं कोई और पोस्ट डाल देता हूं तो वो फिर नीचे आ जाती है, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे, तो ये सभी अभी गवर्नमेंट जॉब जो है वो चल रही हैं। तो अभी फ़िलहाल लेटेस्ट जो है वो यही है Ordnance Factory की, तो आपने यहीं पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक ये देखिए पूरी डिटेल जो है मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। टोटल पोस्टें four hundred, four thousand one hundred ten थी, लेकिन अभी इसमें से कुछ पोस्टें माइनस हो गई हैं, उसी वजह से जो था 3880 मैंने आपको बताया था। तो ठीक है, एज लिमिट 18 से 32 साल है, बाकी कैटेगरी को छूट मिल रही है, ये आप पढ़ लीजिएगा ध्यान से, 10th पास ही मांगी है, ठीक है। तो अभी डेट एक्सटेंड हुई थी इसकी 26/6 को 19/6 हो गई है, तो अभी मेरे ख्याल लास्ट डेट इसकी जो है वो 10/7 हो जाएगी, इसको भी मैं अपडेट कर दूंगा। तो आप apply online जो है ये देखिए यहाँ पे आपको लिंक मिल रहा है, apply online क्लिक here, और एडवर्टाइजमेंट जो है वो यहाँ से हो जाएगी। तो अभी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। चलिए इसको पीछे मैं बंद कर देता हूँ अब, और ये देखिए ये पेज जो है वो ओपन हो गया है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे जाना है, ठीक है। यहाँ पे ये डिक्लेरेशन है, यहाँ पे टिक लगाइएगा और टिक लगाने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए।
कंटिन्यू पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने फॉर्म जो है वो ओपन हो जाएगा। ये आपको भरना है, अपना नाम दीजिए यहाँ पे। चलिए मैं अपना नाम जो है वो भर देता हूँ और करते हैं विवेक, ये मेरा निक नेम है, दैट्स वाई मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, तो लास्ट नेम भी यहीं पे आ जाएगा। मोबाइल नंबर पूछ रहा है, चलिए ये आ गया मोबाइल नंबर। उसके बाद ईमेल आईडी है, चलिए मैं ईमेल आईडी जो है वो दे देता हूँ यहाँ पे, तो rediffmail.com। उसके बाद ये कैटेगरी बोल रहा है तो एससी कैटेगरी है, और ये जेंडर पूछ रहा है तो मैं जेंडर मेल दे देता हूँ। रिलीजन पूछ रहा है तो हिंदू है, और एक्स सर्विसमैन मैं नहीं हूँ, नो नो नो। और एज रिलैक्सेशन मुझे नहीं चाहिए, और फिजिकली चैलेंज मैं ओके हूँ, ठीक है, तो नो कर दूंगा यहाँ पे। Nature of physical challenge not applicable. और सेलेक्ट फैक्ट्री कहाँ पे, मतलब मुझे जो अप्लाई मैं किस फैक्ट्री के लिए करना चाहता हूँ, तो कोई भी देख लीजिए, मैं तो कोई भी कर सकता हूँ इसमें क्योंकि मैंने तो अप्लाई करना नहीं है। चलिए मेडक के लिए कर देते हैं हम, मेडक है सब समथिंग इसका नाम। तो ये है पोस्ट, किस पोस्ट के लिए अप्लाई, तो चलिए फिर मैं फिटर ऑटो के लिए यहाँ कर देता हूँ, या ग्राइंडर के लिए कर देता हूँ। चलिए उसके बाद ये ट्रेड NACT का जो है वो मांग रहा है, यहाँ पे मैं मैकेनिस्ट ग्राइंडिंग, ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद ये जेंडर है, अच्छा सॉरी ये ग्राइंडर मैंने कर दिया अपडेट। उसके बाद नीचे देख लेते हैं अब क्या पूछ रहा है ये, डिस्क्लोज इन्फॉर्मेशन स्टेटस, ये कह रहा है do you agree to disclose information. नहीं भाई, मैं किसी के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करना चाहता। और डेट ऑफ बर्थ पूछ रहा है जो कि मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट पे है, तो मैं दे देता हूँ 95, ठीक है, 97 कर दे, 95 ठीक है, और एक तारीख। चलिए उसके बाद ये है एंटर पासवर्ड, तो पासवर्ड आप रख लीजिए जो भी आपका दिल करता है वो रखिए। चलिए मैं रख देता हूँ पासवर्ड, जैसे Rohit at the rate one two three हो गया, ये भी एक पासवर्ड बन गया। आप भी ऐसे ही अपना नाम रखना चाहते हैं तो नाम रख सकते हैं, वरना अगर कुछ और रखना चाहते हैं तो कुछ और भी रख सकते हैं। ई एन कैप्स लॉक में चलेगा, क्या हो गया आज, सी एन क्यू एट एंड ये वाई, ठीक है। चलिए सबमिट करके देखते हैं, ये तो ओके कर देता हूँ अब मैं इसको। चलिए तो ये देखिए यहाँ तक ऑलमोस्ट मेरा जो फॉर्म है हाफ तो मुझे लगता है हो गया है। उसके बाद ये लॉगिन ऑप्शन पूछ रहा है कि भैया बाय रजिस्ट्रेशन नो पासवर्ड, ठीक है, मुझे बाय रजिस्ट्रेशन नंबर से ही ये करनी है लॉगिन। तो रजिस्ट्रेशन नंबर मेरे मोबाइल नंबर पे आ चुका है, ठीक है। या फिर ये और भी ऑप्शन है एक, और ये है रजिस्ट्रेशन और डेट ऑफ बर्थ, ये दे देता हूँ। चलिए जो भी है देना तो पड़ेगा एक ना एक मुझे। तो अब मैं अपना मोबाइल नंबर पे रजिस्ट्रेशन चेक कर लेता हूँ एक बार। तो ये आ गया three zero one five zero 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 zero. उसके बाद डेट ऑफ बर्थ है, तो डेट ऑफ बर्थ दी थी मैंने ज़ीरो एक ज़ीरो सिक्स और नाइनटीन नाइन्टी सिक्स दी थी शायद मैंने, हाँ नहीं नाइन्टी फाइव दी थी। ओके, तो सी ए वाई वाई एच। तो चलिए लॉगिन करके देखते हैं। अब हम लॉगिन करने के बाद तो ये देखिए ऑलमोस्ट मेरा अब डिटेल जो है मुझे ये बता रहा है। तो वही मैं अब कंफर्म कर देता हूँ रजिस्ट्रेशन कंफर्म, ठीक है। तो देख लीजिए आप, इन्होंने मुझसे कुछ भी नहीं मांगा है, ट्रेड के बारे में कुछ भी नहीं मांगा है। तो ये वेलकम आ गया है। अब आगे देखते हैं, ये फादर नेम वगैरह पूछ रहा है, विदाउट मिस्टर वो लगा के कह रहा है, ठीक है। तो उसके बाद ये मैंने फादर नेम दे दिया, मदर नेम पूछ रहा है, आपको भी सेम भरना है। उसके बाद मैरिटल स्टेटस सिंगल वही। उसके बाद ये विजुअल आइडेंटिफिकेशन मार्क, मतलब कि कोई निशान मेरे बॉडी पार्ट पे, तो मोल ऑन नेक दे देता हूँ मैं। कोई भी मतलब कट पॉइंट है तो वो दे सकते हैं। ये पूछ रहा है valid photo ID to be brought in exam hall, तो मैं कौन सी जो आईडी है वो लेकर जाऊंगा वो मुझे यहाँ पे बताना है। तो चलिए मैं दे देता हूँ फ़ोटो आईडी कार्ड है, सीरियल नंबर, चलिए ये देता हूँ। और उसके बाद ये फ़ोटो आईडी मतलब वैलिडेट फ़ोटो आईडी नंबर वगैरह जो एग्जाम हॉल में मैं लेकर जाऊंगा उसका आईडी नंबर पूछ रहा है, कुछ भी वन टू थ्री फाइव सिक्स मैं दे देता हूँ। जो आप देंगे यहाँ पे आधार कार्ड दे सकते हैं तो उसका आधार कार्ड नंबर दीजिएगा। उसके बाद ये एड्रेस पूछ रहा है, एड्रेस दे देता हूँ सतवारी, ठीक है, S A T W Satwari Jammu. उसके बाद ये स्ट्रीट, तो स्ट्रीट तो नहीं है भैया, अब सिटी है तो चलिए मैं सिटी जम्मू दे देता हूँ। आप जो है आपका एड्रेस प्लीज़ वहीं दीजिएगा, ये मैं सिर्फ आपको बताने के लिए जल्दी जल्दी मैं लिख देता हूँ, ठीक है, और कुछ नहीं है। बाकी आपका जो एड्रेस बनता है, तो बाकी मेरा परमानेंट एड्रेस भी सेम है, तो ये नीचे परमानेंट है, ऊपर कॉरेस्पॉन्डेंस, मतलब यहाँ कॉरेस्पॉन्डेंस वो होता है यहाँ पे आप चिट्ठी वगैरह मंगवाना चाहते हैं, कॉल लेटर वगैरह, ठीक है। उसके बाद ये NACT का, क्योंकि अब मैंने जो था टेक्निकल के लिए अप्लाई किया था तो मुझे इसकी डिटेल जो है यहाँ पे अब देनी पड़ेगी। पहले टेंथ क्लास की दे देता हूँ कि किस बोर्ड से मैंने पास की है। चलिए J and K open school board दे देता हूँ मैं यहाँ पे। रोल नंबर पूछ रहा है वन टू थ्री फोर सेवन दे देता हूँ। ईयर ऑफ पासिंग पासिंग पूछ रहा है दो हज़ार तेरह दे देता हूँ। और परसेंटेज पूछ रहा है तो ये मैं एक दे देता हूँ सेवेंटी परसेंट, ठीक है। तो उसके बाद ये एग्ज़ाम पूछ रहा है तो नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट बोलता हूँ, इंस्टीट्यूट आईटीआई, उसका आपने नाम देना है यहाँ पे। उसके बाद ट्रेड कौन सा था, mechanics grinder, roll number one two four three four five six, और ये ईयर ऑफ पासिंग ये मैं दे देता हूँ दो हज़ार सोलह। चलिए उसके बाद नंबर ऑफ सेमेस्टर मुझसे पूछ रहा है कि कितने सेमेस्टर थे, तो मैं दे देता हूँ दो। टोटल मार्क्स पूछ रहा है कितने आए सिक्योर्ड, तो मैं दे देता हूँ तीन सौ। कितने में से आए, फाइव हंड्रेड में से, और परसेंटेज कितनी बनी सिक्सटी, ठीक है। और उसके बाद ये अब फ़ोटो वगैरह मुझे अपलोड करनी है, यहाँ पे कुछ है, ये पहले है नो फाइल अटैच कैंडिडेट। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी फाइल है जो मुझे अपलोड करनी है। यहाँ पे एक थंब इंप्रेशन है, अटैच कैंडिडेट सिग्नेचर है और अटैच एससी सर्टिफिकेट है, जो कि मुझे 50 के बी से लेकर 30 के बी तक अपलोड करने हैं। चलिए करके देखते हैं अपलोड इन्हें। ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू ये के बी मैंने बना के रखी हुई है। हाँ, ये फोर्टी एट के बी की है, इसे मैं यहाँ पे अपलोड करके देखता हूँ। और बाकी जो हैं वो 10 से 12 के बी की हैं, ठीक है, वो 16 के बी की, ये मतलब 10 से 20 के बी तक आपने जो है वो बाकी फ़ोटोज़ जो है वो अपलोड करनी है, सिर्फ प्रोफाइल पिक को छोड़कर और ये कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है, कास्ट और जो प्रोफाइल पिक है उनका साइज़ जो है वो सेम ही आपका चलेगा। तो चलिए ये 20 और 22, ये मेरी 50 के बी की फ़ोटो मैंने यहाँ दोनों पे कर दी है अपलोड, और यहाँ पे 10 से 20 के बी के बीच में, ठीक है, साइन और थंब के लिए। तो, तो देखते हैं, ओके, वेट करते हैं अब। तो चलिए ये फॉर्म तो ऑलमोस्ट मेरा ओपन होके मेरे सामने आ गया है। ये चेक करने के लिए मुझे बोल रहा है, तो ऑलमोस्ट मुझे तो पता है, तो मैं सबमिट कर देता हूँ। एडिट करना होगा तो यहाँ पे, इसके बाद एडिट नहीं होगा। चलिए ये हो गया सबमिट प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म। ये देखिए your application has been submit successfully. तो दोस्तों Video अच्छी लगी हो तो शेयर करना, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर संभाल के रखिए, वो आगे भी आपके काम आएगा। ओके फ्रेंड्स, samajayakya?